This night God appears to you.
अगर आज की रात परमेश्वर आपके सामने आके खड़े हो जाए और आपके सामने खड़ा हो जाए और पूरी रोशनी चमक और आपका पूरा घर चमक रहा है और वो कहता है वो परमेश्वर का आत्मा और वो शक्ति का आत्मा, बल का आत्मा और वो युक्ति का आत्मा, सलाह का आत्मा, वो सारे प्रश्न जो तुम्हारे पास है और वो समझ का, ताकि आत्मिक वास्तविकताओं को समझ सके।
Appearance, அப்படியே shine, your whole room is lit with light. And he says, the Spirit of the Lord, the Spirit of might, the Spirit of counsel for every question you have, and the spirit of understanding of divine reality, and the spirit of the fear of God is upon me, not upon you, upon me.
और परमेश्वर के भय का आत्मा वो मेरे ऊपर है, ना कि वो तुम्हारे ऊपर में, वो मेरे ऊपर में है।
And you received me as a package.
और तुमने मुझे ग्रहण किया है एक पैकेज के रूप में, और जब तुमने मुझे पैकेज के रूप में ग्रहण किया, देखो समझो इस बात को, जब तुमने मुझे ग्रहण किया तो मैं टाई के साथ आया हूं।
When you received me, no, when you receive me, I come with my tie. I have your suit, I come with my suit.
अगर मेरे पास सूट है तो मैं सूट के साथ तुम्हारे पास आया हूं।
If you receive me, I come with my handkerchief.
अगर आपने मुझे ग्रहण किया है तो मैं अपने रुमाल के साथ आया हूं।
By receiving Jesus, Jesus, Holy Spirit also comes.
और मुझे ग्रहण करने से, यीशु मसीह को ग्रहण करने से पवित्र आत्मा वो भी आ जाता है।
But all of you remember, Holy Spirit, come upon me.
और आप इस बात को याद रखें, पवित्र आत्मा मेरे ऊपर आ जाओ, पवित्र आत्मा ऐसा नहीं बोलना है।
When Christ comes, the Holy Spirit is upon him, not upon you.
जब मसीह आ जाता है, पवित्र आत्मा वो मसीह के ऊपर है, ना कि तुम्हारे ऊपर है।
உன் முகத்தை பார்த்தா வருவார்.
इस बात को समझें।
He sees you.
और वो तुम्हारे चेहरे को नहीं देखता, अगर वो आपको देखता है दो दस हजार साल दूर, दस हजार kilometre से भी अगर आपको देखेगा।
10,000 miles away, he will look, stand and look at you. One of our chief minister, he used to have a topi, uh, cap,
और एक हमारे chief minister है और वो एक टोपी को रखते थे, एक Cap उनका चिन्ह था, चुनाव चिन्ह, एक छोटी चुनाव चिन्ह था।
small. And this man was so successful chief minister, even if he calls MP and appoint him as a MP, MLA, people will vote for the donkey.
और, और एक व्यक्ति इतना सफलपूर्वक मुख्य था, और अगर वो किसी एक बुलाएगा, एक गधे को एक एमपी बना देगा या एमएलए बना देगा एक गधे को, और लोग उस वोट देने लगेंगे।
Famous, even he couldn't talk after some time in the old age, he will show the two finger winning.
और वो इतना ज्यादा प्रसिद्ध हो गया था, और अगर वो कुछ समय के बाद वो बात नहीं कर पाया और वो बस दो उंगली दिखा देता था और वो जीत जाता था।
So he appointed one MLA in our region.
और उसने एक, एक को अपॉइंट किया हमारे इलाके में,
And that person honestly, he doesn't know how to put a signature.
और वो व्यक्ति ईमानदारी से, और उसको तो ये भी नहीं मालूम कि हस्ताक्षर कैसे करते हैं,
Very reserved, uh, uh, region, very low man.
और बहुत ही ज्यादा और बहुत ही अलग ही टाइप का, अ, जगह था, और वो एक अच्छा Tamil language भी बोल नहीं पाता था, और उसको मालूम भी नहीं कि किस तरह से हस्ताक्षर करे, मतलब अंगूठा छापता वो।
He is, uh, he cannot even speak a good Tamil, and he doesn't know how to put a signature. This, this, all these top people will always appoint dummy people
और ये सारे बड़े-बड़े लोग जाके और न क-, ऐसे, अ, कठपुतली जैसे लोगों को करते हैं ताकि वो लोग हाँ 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 करते जाएं, हाँ हाँ करते हैं, बड़े-बड़े लोग उनको नियुक्त करते हैं।
so that they will say, yes, sir, yes, sir, yes, sir. Yes. So he appointed him be a MLA.
तो उसने उसको स्तर पे नियुक्त कर दिया, और ये व्यक्ति ने बोला Sir, और देखो देखो leader, थलाइवा मतलब लीडर, मेरे लीडर, मेरे अगुए, मेरे को नहीं मालूम, मुझे तो मालूम ही नहीं कि कैसे मैं यहाँ पे सिग्नेचर करूं, मुझे तो हस्ताक्षर करते नहीं आता, तूने मुझे कैसे नियुक्त कर दिया कि मैं एमएलए बन जाऊंगा।
And this man, sir, uh, you know, Talaiva. Oh, my leader, Talaiva. I don't even எனக்கு கையெழுத்து போட கூட தெரியாது சாமி. I can't even sign. How you appoint me as a MLA? Our chief minister said, hey, don't vote for you.
और हमारे ने बोला A किसने तेरे लिए वोट डाला?
They They put vote for my cap da stand என் தொப்பியை பார்த்து ஓட்டு போடுறான்டா உன்னை எவன்டா பார்த்துறான் He looks at my cap and votes.
उन्होंने मेरे टोपी के लिए वोट डाला है, तू खड़े हो जा, तू कर। और मेरी टोपी कारण लोगों ने वोट डाला, ना कि तेरे को वोट डाला है। और उसने मेरे टोपी को देख करके वोट डाले लोगों ने।
I tell you honestly, after that, he can put the stamp only to appear he taught him how,
मैं आपको बताना चाहता हूं ईमानदारी से, और उसके बाद वो स्टैंप डालने लगा और सिर्फ आने के लिए उसको दिखा दिया कि किस तरह से हस्ताक्षर करना है।
and he got a majority landslide victory only because of the chief minister's hat cap.
और उसको, उसको बहुत सारे वोट मिले और बहुत बड़ी विजय उसको मिली। और सिर्फ इसी कारण से, उस मुख्यमंत्री के टोपी के कारण, उस चिन्ह के कारण।
That's the power of chief minister.
और वो सामर्थ है मुख्यमंत्री का।
Can you imagine the Spirit of the Lord?
क्या आप कल्पना कर सकते हैं परमेश्वर का आत्मा वो पवित्र है और वो बहुत ऐश्वर्य है, और जिसने इस स्वर्ग और पृथ्वी की सृष्टि की, और वो, और वो आपको छू के दौड़ सकता है, लेकिन वो, वो आपके जीवन से किसने बोला कि वो आपको देखा और मेरे को देखा और वो आपके ऊपर आए और उसने देखा, उसने मुख्यमंत्री को देखा, उसके अंदर देखा।
Holy, majestic, the one who heaven and earth cannot, he can touch and run, but he cannot rest on your life. Who said that he looked at you and me and he came upon you? He looked at the chief minister inside. So when Christ come, the Holy Spirit,
और देखिए जब मसीह आ जाता है तब पवित्र आत्मा उसके अंदर रहता है, उसके ऊपर रहता है।
when he goes, I have to be on him.
जब वो चले, और मेरे को तो एकदम नॉर्मल सा रहता, नहीं नहीं नहीं, जब मसीह आपके अंदर आ जाता है तो पवित्र आत्मा ये नहीं बोल सकता कि यीशु मसीह bye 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 bye.
When Christ comes inside, the Holy Spirit cannot say, Jesus, bye bye. Holy Spirit cannot say bye bye to Christ.
पवित्र आत्मा नहीं बोल सकता बाय बाय मसीह को।
That Christ came inside. You don't know what is salvation.
और वो मसीह हमारे अंदर आ गया। आपको नहीं मालूम उद्धार क्या है?
We lead people into sinner's prayer. All of you who want to receive Jesus, lift up your hand.
और हम लोग बताते हैं, हम लोग लोगों को, पश्चाताप की प्रार्थना करते हैं, किसको यीशु मसीह को ग्रहण, अपने हाथों को उठा लो, अपनी आंखों को बंद कर लो, इधर उधर मत देखो।
Close your eyes. Don't look here and there. The techniques of altar call.
और वो टेक्निक जो है वो सब ऑल्टर कॉल वाली है, इसको उसको मत देखो, अपनी आंखों को बंद कर लो, सबके हर सबके सर नीचे झुक गए।
Don't see this and that. Close your eyes. All heads bow down. You know why they do it? When everybody see, they will not lift up the hand.
और आपको मालूम है ये क्यों करते हैं कि जब लोग उनको देखेंगे तो लोग अपने हाथ को उठा नहीं पाएंगे।
Shame. To receive the King of Kings in the heart, all eyes closed and they didn't know what it means to be saved.
ये बहुत बड़ी शर्म की बात है। यीशु मसीह को ग्रहण करने के लिए, राजाओं के राजा को दिल में ग्रहण करने के लिए सारे आंखें बंद कर लो। उनको मालूम नहीं है कि इसका मतलब क्या है, कि बचने का मतलब क्या, उद्धार का मतलब क्या है,
You don't know. Suddenly I say, I say, Pastor wants to eat your room, houses today.
उनको मालूम नहीं है। और अचानक से मैंने बोला, बोला चाहता है कि आप में से किसी घर के खाना चाहता है कि उस लोग कौन उनको ग्रहण करना चाहता है।
Who want to receive him? Five-star hotel full food will be served in your house, but he wants to come in your house.
पांच स्टार होटल, पांच सितारा होटल, उसका खाना आपके घर में मिलेगा, लेकिन वो आपके घर पे आके खाना चाहता है।
Who want to receive him? All eyes closed.
कौन उसको ग्रहण करना चाहता है? और सारी आंखें बंद हो जाए, ऐसा बोलूंगा क्या मैं?
We won't say that.
हम लोग ऐसा नहीं बोलेंगे।
Everybody will majestically, Prime Minister coming, you know, so apologetic.
हर कोई ऐश्वर्य को देखकर अरे आ रहा, अरे। और देखिए लोग ज्यादा इतने ज्यादा वैसे हैं।
Really, I tell you, in our altar calls, no, I did it in my younger days.
और सच में मैं आपको बताना चाहता हूं, हमारे ऑल्टर कॉल में जो होता है ना, मैंने खुद अपने जमाने के देश में सारी आंखें बंद है, इधर उधर मत देखो, उधर उधर मत देखो, और सारे लोग अपने सर को झुका, कौन यीशु मसीह को ग्रहण करना चाहता, अपने हाथों को उठाओ, और वो लोग देखते थे।
All eyes closed. Don't look at the here and there. Everybody bow down. Who want to receive Jesus? Lift up your hand. They will see that.
We don't know who he is.
हमको नहीं मालूम कि वो कौन है।
King
राजा
of Jews. We don't know him.
यहूदियों का, हमको नहीं मालूम।
We took it so easy. Ah, 20, 20 years ago, I received Jesus.
हमने इतना आसानी से उसको ले लिया। और दो, दो बीस साल पहले मैंने यीशु मसीह ग्रहण किया, मेरे जीवन में आया, हालेलुया।
He came into my life. Hallelujah. We don't know. Really, we don't know.
हमें नहीं मालूम, सच में हमें नहीं मालूम, हमें नहीं मालूम।
By mistake or meaningfully, or just as a customary way you said, Jesus, Jesus, come into my life, come into my life.
लेकिन गलती से या बिना अर्थ के या बस कस्टमर के तौर पे आपने बोला यीशु मसीह, यीशु मसीह मेरे जीवन में आ जा, मेरे जीवन में आ जा, धन्यवाद मेरे जीवन में आने के लिए।
Thank you for coming. Amen. You are all saved. The same way.
और आपने ऐसे ही बोला।
We don't see God's word as real as He stands before me and tells me.
हमें देखा ही नहीं है परमेश्वर के वचन को कि वो असलियत है, कि वो उसके मेरे सामने खड़ा है और वो अपने वचन को प्रमाणित करता है।
Our, our problem is not
हमारी समस्या ये नहीं है कि हमें मालूम नहीं है,
we don't understand what is He.
हम लोग समझ नहीं पाते हैं कि वो है कौन।
So the Spirit of the Lord is upon him.
तो जो परमेश्वर का जो आत्मा है वो, वो है उसके ऊपर, मसीह के ऊपर है, यीशु मसीह के ऊपर है।
Thank God you received him. Because you received him.
धन्यवाद हो, अच्छी बात है कि आपने उसको ग्रहण कर लिया, क्योंकि आपने उसको ग्रहण कर लिया, अब वो आपके ऊपर में है।
Now he is upon you. If you invite Prime Minister today, if you invite Prime Minister today to Poondi, you are not inviting Prime Minister.
अगर आप निमंत्रण देंगे प्रधानमंत्री को आज के दिन में, अगर आप, आप निमंत्रण देंगे प्रधानमंत्री को पूंडी में आने के लिए, और आप प्रधानमंत्री को नहीं बुला रहे हैं और आप पूरे इंडिया को बुला रहे हैं कि वो पूरा इंडिया पूंडी में आ जाएगा, और वीडियो वाले आ जाएँगे, प्रेस वाले आ जाएँगे, रेडियो वाले आ जाएँगे, पत्रकार आ जाएँगे, और सारे पुलिस ऑफिसर्स आ जाएँगे, और सारे मुख्यमंत्री आ जाएँगे, पूरा संसार, पूरा राष्ट्र यहाँ पे आ जाएगा।
The whole India comes in. The video comes in. The radio comes to, the press comes here, the, all the police officer and chief minister, the whole world, the whole nation is here. Christ came.
और आपको मालूम है, हाँ मसीह आ गया
Born, Christ is born in you.
और मसीह जन्म लिया, मसीह आपके अंदर जन्म लिया, हालेलुया।
We know the word. We can preach the word.
हमें वचन मालूम है, हम लोग वचन का प्रचार कर सकते हैं।
Our problem, we never make it.
हमारी समस्या यह है कि हमने कभी इसको असलियत नहीं किया, वास्तविकता को असलियत समझा ही नहीं।
And when Christ comes, I say,
और जब मसीह आ जाता है, यशायाह ग्यारह,
one learned. Uh, we will confess. We are not reading, we are confessing.
हम लोग अंगीकार करेंगे। हम लोग वचन को पढ़ नहीं रहे, हम लोग अंगीकार कर रहे हैं, हम लोग उसको असलियत कर रहे हैं, वास्तविकता को असलियत कर रहे हैं।
We are making it real. We make it real. Hmm.
पढ़ेंगे इसको। तब यशे के टेढ़े से एक डाली फूट निकलेगी और उसकी जड़ से एक शाखा निकलकर फलवंत की।
Rod from stem of Jesse. It's Jesus. Okay? De Jesse, David's family, yeah, rod, Christ.
और ये कौन है? यीशु मसीह है। यशायाह ग्यारह का एक, यशे दाऊद के परिवार से।
Ah.
यहोवा का आत्मा बुद्धि और समझ, और ये मसीह है।
Yeah, that is Christ. There is another word for Jesus is the branch.
और दूसरा वचन यीशु मसीह के लिए वचन है, वो है डाली।
Okay. Ah.
यीशु मसीह का नाम है डाली। यहोवा का आत्मा बुद्धि और समझ का आत्मा, युक्ति और पराक्रम का आत्मा और ज्ञान का आत्मा उस पर ठहरेगा।
Upon you, upon you,
आपके ऊपर ठहेरेगा कि उस पर ठहरेगा?
always remember the Spirit of the Lord shall rest upon okay, by receiving Him.
हमेशा इस बात को याद रखें, परमेश्वर का आत्मा जो है वो उस पर ठहरेगा। और देखो, जब आपने उसको ग्रहण किया, अभी आप बोल सकते हैं, आप क्या बोल सकते हैं?
Now you can say what you can say now.
Rest upon
आपने परमेश्वर का आत्मा जो वो हम पर ठहरा
Everybody said, the Spirit of the Lord
the Spirit of the Lord
है, बोलो परमेश्वर का आत्मा वो
is resting upon him.
resting
Upon me.
वो हमारे ऊपर ठहरा हुआ है, मेरे ऊपर,
Upon me. Resting.
resting.
Not visiting.
वो मेरे ऊपर। और वो सिर्फ हमसे मुलाकात नहीं कर रहा है, वो हमसे मुलाकात नहीं कर रहा है, वो ठहर गया है।
Not visiting. Today you prayed much.
और आज आपने बहुत प्रार्थना की, वो आप पे मुलाकात किया, और कल आपने प्रार्थना नहीं किया, ठीक है, वो चला गया।
He visits. Tomorrow you didn't pray. Okay, he goes. Again you do a nice thing.
और फिर आपने अच्छी अच्छी चीजें किया, वो वापस आ गया।
Comes. He's resting.
ऐसा नहीं है।
Meaning permanent abode.
और वो आप पर आकर ठहर गया, इसका मतलब हमेशा के लिए।
If you know this,
अगर आपको ये पता चल जाएगा,
I tell you, I'm not bragging about my wife.
मैं आपको बताना चाहता हूं, और देखिए मैं अपनी पत्नी के बारे में बढ़ चढ़कर नहीं बोल रहा हूं, मैं उसके जीवन को देखा है।
I see her life. Every second you can see her.
हर एक पल मैं देख सकता हूं उसको, वो हमेशा कुत्तों के साथ भी रहेगी, या तो चिड़ियों के साथ रहेगी, या तो मछलियों के साथ रहेगी।
She will be with the dogs and the birds and the fish. Not covering your head and kneeling one hour and comes out 23 hours no life.
और ऐसा नहीं कि एक घंटा कवर करके सर को जाके और घुटने टेक करके और प्रार्थना करी, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं।
No. She will be always.
और वो हमेशा वार्तालाप करती रहती परमेश्वर से।
We were in mountain.
हम लोग एक बार एक पहाड़ पे थे, अचानक से उसने मेरे को बोली, पास्टर जोलो पालाचंद्र है, उसकी जो बहू है जैक, उसकी, उसकी पत्नी जो है वो प्रेग्नेंट है।
Suddenly she said, Pastor Joseph Balachandran, daughter-in-law, Zach, his wife is pregnant. I said, why suddenly you say his wife is pregnant?
वो कैसे बोल रही कि उसकी पत्नी प्रेग्नेंट है?
She was not pregnant for long. Never, she didn't pray.
और वो प्रेग्नेंट नहीं थी बहुत समय से।
She said, like that I have seen so many times.
नहीं नहीं, उसने प्रार्थना नहीं करी, कुछ नहीं करी, लेकिन ऐसा ही उसको मैंने कितने बार बेनिटा को देखा कि वो दो दिन वाले अन्नी, उसने फिर फोन लगाया, अन्नी मैं प्रेग्नेंट हूं।
The two days she calls, Annie, I am pregnant. It's a lifestyle. It's a lifestyle.
और ये जीवन शैली है, ये जीवन शैली है।
I can quote from my life also.
और देखिए मैं अपने जीवन के से भी बता सकता हूं, और एक ही चीज जो मैं संघर्ष कर रहा हूं कि किस तरह से मैं और कैसे मैं और ये व्यक्ति को खुश कर दूं, और उसको खुश करने के लिए और हम आपको रुलाना पड़ेगा।
The only thing I am struggling, how can I, how can I make this person happy? To make him happy, I can make you happy. I would rather offend 10,000 people than to offend the one Jesus.
और या तो फिर मैं, मैं दस हजार लोग को बुरा लगवा दूंगा, ना कि मैं यीशु मसीह को बुरा लगने दूंगा जो मेरे अंदर रहता है।
It's a conscious life.
और ये विवेक है, ये विवेक वाला जीवन है।
Somebody is in me.
और कोई तो मेरे अंदर में है, और जब वो बहुत उच्च व्यक्ति है और जब वो खुश रहेगा तो स-, मैं अपने जीवन को अच्छे से जी सकता हूं।
He is the highest. And only when he is happy, I can live my life. I cannot survive in this world.
और मैं सर्वाइव नहीं कर पाऊंगा इस संसार में।
The only person who can make me live a real life is He.
और एक ही व्यक्ति जिसको मेरे को अच्छा जीवन देगा, असली जीवन, वो, वो है परमेश्वर है।
My only now you don't need to please my wife, my mommy, Alex, Sudha, uh, you know, Glory, and Eddie.
और मेरा एक ही चीज है, और देखो तुमको स-, मेरे को मेरी पत्नी, मेरी माँ, अलेक्स, सुधा, इन सबको खुश करने की जरूरत नहीं है।
Uh, <laughs> 10,000 people, then it will be 1 lakh people.
ग्लोरी, एडी, नहीं, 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 दस हजार लोग, फिर वो एक लाख हो जाए, कैसे सब लोगों को मैं खुश करूं, कैसे खुश करूं?
How to make everybody happy? Make one person happy. You make everybody happy.
सिर्फ एक व्यक्ति को खुश कर दो, आपने सबको खुश कर दिया।
You waste your time.
क्यों आप अपने समय को बर्बाद कर रहे हैं?
One person happy.
एक व्यक्ति को अगर आप खुश कर देंगे
Uh, that also, he supplies you the energy.
और वो भी, वो आपको सारी ताकत का स्रोत दे रहा है, सारी ताकत आपको दे रहा है।
It's not that you, ah, I have to try, ah, Spirit of God to rest upon you.
और ये ऐसा नहीं है कि हाँ मुझे कोशिश करना है, ओ परमेश्वर का आत्मा की मेरे ऊपर ठहरने के लिए आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है।
You do nothing. Zero. Free.
शून्य, आजाद।
Christmas gift is free.
और क्रिसमस का उपहार मुफ्त है।
He is resting aware, conscious.
और वो इस बात से निश्चिंत रहे, इस बात के विवेक में रहे और इस बात के विवेक में रहे।
Just be conscious. Whenever you talk, suddenly say, hey, he may not like it.
और जब भी आप बात करेंगे अचानक से ए, और हो सकता है उसको पसंद नहीं आएगा, बस ठीक है।
That's all. I, I, I make Christian life very simple. Very simple.
और मैंने मसीह जीवन को बहुत साधारण कर दिया, सिंपल कर दिया।
You talk through phone uh, and you listen.
और आप फोन से बात कर रहे हैं और आप सुन रहे हैं, हाँ क्या मैं ऐसे बात कर सकता हूं?
Can I talk to you? Sensitivity. That changes.
और बहुत ही संवेदनशीलता, और वो बदलती है।
I promise you, when you come into that sensitivity, everywhere you are a blessing.
मैं आपसे वायदा करता हूं, और जब आप उस संवेदनशीलता में आएंगे, हर एक जगह आप एक आशीष रहेंगे।
When you speak blessing, when you look blessing, when you go blessing, when you touch blessing, you shall be a blessing.
जब आप आशीष को बोलते जाएंगे, जब आप आशीषों को देखेंगे, और जब आप जाएंगे आशीषित होंगे, जब आप छुएंगे तो आशीषित होगा, और आप सच में एक आशीष ठहरेंगे।
Meaning you, the whole personality, shall be a blessing.
इसका मतलब क्या है कि आप, आप पूरी आपका व्यक्तित्व वो पूरा एक आशीषित होगा।
We will confess that word. We will say thank you.
और हम लोग इस बात को अंगीकार करेंगे, हम लोग बोलेंगे परमेश्वर धन्यवाद, यहोवा का
Spirit of the Lord shall rest upon him.
Everybody said, the Spirit of the Lord
आत्मा, बोलो यहोवा का
The Spirit of the Lord
is resting permanently
आत्मा उस पर ठहरा रहेगा और ठहरा रहेगा
permanently
upon Christ.
हमेशा के लिए
upon Christ.
When Christ came in me,
मसीह के ऊपर।
When the Christ came in me,
और जब मसीह मुझ में आ गया
the Spirit of the Lord
the Spirit of the Lord
और परमेश्वर का आत्मा और
rest, came to rest upon me.
is rest upon me.
वो आ गया कि वो मेरे पर ठहर जाए,
I am his tabernacle.
I am his tabernacle.
I am his temple.
मैं उसका मंदिर हूं,
I am his temple.
I carry
मैं उसका
I
him
मंदिर, मैं उसका तंबू हूं,
carry him
all the time.
मैं उसको लेकर के चलता हूं
all the time.
All the time.
हर समय, हर
All the time.
Can I tell you 2,000 years ago, Jesus, God, <laughs> God,
समय। क्या मैं आपको बताऊं, 2000 साल पहले यीशु मसीह ने परमेश्वर,
you know, excusing, you know, this much place, how can you excuse?
यीशु मसीह ने क्या किया, अपने आप को छोटा कर लिया। वो कितना इस जगह में आने के लिए कितना अपने आप को छोड़ा, वो बड़ा परमेश्वर, वो स्वर्ग, पृथ्वी, वो पूरे एक, एक गर्भ में आना।
God, heaven, earth, coming into the womb. And can I tell you, that is baby Jesus, nine months.
और मैं आपको एक बात बताऊं, और वो छोटा यीशु मसीह था 9 महीने का,
Now he is squeezed into this Ezekiah Francis body.
और वो एकदम छोटा सा हो गया इस Ezekiah Francis के बॉडी के अंदर घुसने के लिए, और इतने सालों तक, और वो अंदर रह रहा है और हर एक वचन को सुन रहा है जो मैं बोल रहा, और हर एक चीजों को देख रहा जो विचारों को जो मैं सोच रहा हूं।
For all these years, living in, listening every word I spoke, watching every thoughts I think. Can you imagine that?
क्या आप कल्पना कर सकते हैं इस चीज को?
The Spirit of the Lord
परमेश्वर का आत्मा
is resting upon you.
वो हम पर ठहरा रहा, उस पर ठहरा रहा, मसीह पर।
If you are conscious, Spirit is resting resting.
अगर आप इस बात के विवेक में, वो आपके ऊपर ठहरा रहेगा, वो आपके ऊपर ठहरा हुआ है।
You know how will you walk?
और आपको मालूम फिर आप कैसे चलेंगे,
You will be very different.
और आप बहुत विभिन्न रहेंगे,
You will be very, everyone.
You'll be careful. Even when the flesh talks something, very quickly you will say, sorry, uh, sorry, ma.
और आप बहुत सतर्क रहेंगे। और जब आपका शरीर कुछ बात करेगा और अचानक से जल्दी से आप बोलेंगे प्रभु सॉरी, प्रभु सॉरी प्रभु, और अपने आप आएगा।
Uh, you will come back. It's not that 24 hours you can, the flesh will rise up, rise up, but you know how to handle.
और ऐसा नहीं कि चौबीसों घंटे और शरीर खड़ा होगा खड़ा होगा, लेकिन आपको मालूम है कि कैसे हैंडल करना है।
That's what I mean. When you try to make him happy, try enough.
और तभी का इसी का मतलब है जब आप कोशिश करोगे कि आप उसे खुश करोगे, आप कोशिश करोगे, खत्म।
God will say, you tried, pa, enough.
परमेश्वर बोले तुमने कोशिश कर लिया, ठीक है, काफी है, और मेरी मदद आ जाएगी।
Then my help come.
तूने कोशिश करना है बस।
Thank you, Spirit of God. You are resting upon Him.
धन्यवाद परमेश्वर का आत्मा, तू मेरे पर ठहरा
I resting upon him.
By resting upon Him,
हुआ है, तू उस पर ठहरा हुआ है, और क्योंकि तू उस पर
By resting upon him,
you rest upon me.
ठहरा हुआ है, मसीह पर ठहरा हुआ है, और तू
you rest upon me.
Thank you, Lord.
मुझ पे ठहरा हुआ है।
Thank you, Lord.
Then, then what
धन्यवाद
The
kind of uh,
परमेश्वर।
spirit of wisdom and understanding.
उसके बाद, उसके बाद
the spirit of wisdom.
और बुद्धि और समझ का आत्मा, सब बोले
Everybody say the spirit of wisdom.
The spirit of wisdom.
बुद्धि और समझ, बुद्धि और समझ का आत्मा,
The super, super, super wisdom
The super, super, super wisdom
वो super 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 बुद्धि
is upon me.
is upon me.
वो मेरे ऊपर है।
There is no problem I
There's no problem
अब कोई
cannot solve.
I cannot solve.
समस्या नहीं है कि मैं उसको हल नहीं निकाल
There is no confusion
There's no confusion
सकता, और कोई भी शंका नहीं है
I cannot break.
I cannot pray.
जो मैं उसको तोड़ नहीं सकता।
Anything.
Anything.
Not only my issue,
हर एक चीज, और
Not only my issue,
not only my family
सिर्फ मेरा ही इशू नहीं,
not only my family
decision,
ना कि मेरे
decision,
not only my ministry decision,
परिवार का निर्णय, ना सिर्फ मेरी
not only my ministry decision,
the entire world
सेवकाई का निर्णय,
the entire
decision,
और पूरे संसार का
world decision.
I have the spirit of wisdom.
जो निर्णय है, मेरे पास
I have the spirit of wisdom.
I can answer.
बुद्धि का आत्मा है,
I can answer.
Hey, this is a Christianity.
मेरे पास उत्तर है, मैं उत्तर दे सकता हूं। और ये मसीहत है, और ये मसीहत है।
This is a You don't look anything. Don't even look at the problem.
और आप किसी चीज को मत देखो, और आप समस्या को भी ना देखो।
You know, five bread, thousand.
वो पांच रोटी हजार लोग, उसको मालूम उसने क्या करा, उसने ये नहीं देखा।
You know, you know what he said? He didn't see that. He see this. The spirit of wisdom.
बुद्धि का आत्मा, उसमें कोई समस्या नहीं है।
The spirit of wisdom is upon me. Upper Alex.
और बुद्धि का समझ का आत्मा मुझ पर है।
The spirit of counsel and might.
युक्ति और पराक्रम, युक्ति और पराक्रम, बोलो युक्ति, बोलो युक्ति और पराक्रम का आत्मा मुझ पर ठहरा हुआ है।
The spirit of counsel. Say everybody. The spirit of counsel and might is upon me.
और पराक्रम का वो मुझ पर है।
Say it. Spirit of
Spirit of counsel and might
बोलो युक्ति और
counsel.
is upon me.
पराक्रम आत्मा मुझ पर ठहरा है।
Do you know that the counselor is upon you?
क्या आपको मालूम है, आपको मालूम है युक्ति देने वाला, सलाह देने वाला परमेश्वर आपके चौबीसों घंटे, आपको मालूम है?
Counselor? 24 hours? Huh? That consciousness. Don't go.
और वो विवेक,
Don't go. Today. Not today.
इधर जा उधर मत जा, आज, आज नहीं कल।
It's a lifestyle.
और ये जीवन शैली है।
When this awareness come, you won't even say, what's your problem?
और ये जागरूकता आती है, आप ये भी नहीं बोलते कि क्या तुम्हारी समस्या है, और मुझे दो दिन दो मैं उपवास करूंगा, आप ऐसा नहीं बोलोगे।
Give me two days, I will fast. You will not say it. Beginning, you will do that. I will fast and pray and tell you.
और शुरुआत में आप करोगे मैं उपवास करूंगा, प्रार्थना करूंगा, मैं बताऊंगा, लेकिन एक समय आता है।
A time comes. Joseph, you know, he looked at two, two people.
यूसुफ को मालूम है आपको, यूसुफ ने देखा, दो लोगों को देखा, और वो लोग बहुत बहुत निराश में थे, और वो बोले तुम निराश क्यों हो?
They were sad in the prison. He asked them, why are you sad? And they said, we had a dream. You know what he said?
और उन्होंने बोला कि हमारे पास एक स्वप्न आया।
What dream?
उसने बोला क्या हुआ, कौन सा सपना?
Only God can Answer the your puzzle.
और सिर्फ परमेश्वर ही उसको अनुवाद कर सकता है, उत्तर दे सकता है।
Tell me.
मुझे बताओ,
You understand the connection? Only God can do it.
आपको मालूम है वो कनेक्शन को आपने बताया, और सिर्फ परमेश्वर ही कर सकता है।
Ah, tell me. Meaning, I and now we are work together.
मुझे बताओ, उसका मतलब कि मैं और परमेश्वर एक है ना, और सिर्फ परमेश्वर ही तुम्हारे समस्या का हल कर सकता, ना कि मैं कर सकता।
Only God can solve your problem, ah, not me. Only God can do it. Give it in my hand.
और सिर्फ परमेश्वर करता, मुझे मेरे हाथ में दो, मैं और परमेश्वर एक साथ काम करते हैं।
I and God work together. Bahati we are. You know what happened? You know what happened?
यूसुफ ये कह रहा था। आपको मालूम क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ?
They told.
और उन्होंने बता दिया।
Immediately he said, Oh, I will note down your dream.
और तुरंत ही उसने बोला कि ओहो हो हो, मैं, मैं तुम्हारे सपनों को लिख लेता हूँ, मैं जाऊंगा प्रार्थना करूंगा, तीन दिन का उपवास प्रार्थना करूंगा।
I will go and pray for three days fast. Fourth day he came and he said, third day night, God gave me the interpretation.
और चौथे दिन वो आता है और वो कहता है, तीसरी रात को परमेश्वर ने मुझे उसका अनुवाद दे दिया।
Is it in the Bible? What dream it is?
क्या ऐसा लिखा है बाइबल में?
<laughs> I saw when I was carrying the vessel and uh, then I said I saw a uh, grape and then <laughs> in three days you will go there, ma.
क्या सपना था वो? और मैंने ये देखा कि मैं वो लेकर चल रहा था, सब बर्तन को लेकर के चलता और उसके बाद मैंने बोला कि मैंने देखा कि मैंने वो अंगूर को देखा। <laughs> और तीन दिनों के अंदर तू वहां जाएगा और दूसरे दिन में तू यहाँ जाएगा, दोनों कहीं ना कहीं ऊपर उठाए जाओगे, और एक को आदर में उठाया जाएगा और एक को फांसी पे लटकाया जाएगा।
In other three days you will go there. Both of you will be lifted up. One person will go to the royalty, another person. One second he didn't wait, ma.
और एक पल भी वो इंतजार नहीं किया उसने, तुरंत।
That's a spirit of counsel resting on.
और यह है युक्ति का आत्मा जो हमारे ऊपर ठहरा हुआ है।
As I talk, adane, <laughs>
और जैसे मैं बोल रहा हूं, हाँ,
you will just joke.
और आप बस मजाक करोगे
Just joke.
और बस मजाक करोगे।
I can write a book, my prophetic jokes.
और मैं किताब लिख सकता हूं, मेरे भविष्य सूचक मजाक चुटकुले।
I saw a Dasadar Amma. I said, Enna pastor Amma?
मैंने दासूदार अम्मा को देखा, मैंने कहा ना क्या पास्टर अम्मा, और पास्टर बन गई।
She became a pastor. Pastor Amma. So many jokes I have seen.
बहुत सारे चुटकुले मैंने दिया।
Daniel, when the king had a dream,
दानियल, और जब उस राजा को स्वप्न आया पहली बार, उसने बोला मुझे कुछ समय दे दो, मुझे कुछ समय दो, मुझे कुछ समय दो।
first time, he said, give me some time. Tavanaike, give me some time. He went and took his team and prayed long.
और वो गया, उसने अपने दोस्तों को बताया और उसने बोला प्रार्थना, लंबी प्रार्थना किया।
One night God gave the first.
एक रात में परमेश्वर ने उसको स्वप्न में उसको उत्तर दिया।
Next stage, the king was talking to him.
पहला स्तर था वो। और दूसरा स्तर था, और राजा उससे बात कर रहा, दानियल मैंने ये देखा, उसने तुरंत बोल दिया।
Daniel, I saw this. Immediately, Daniel said, Raja, this is the meaning.
दानियल बोला राजा ये इसका मतलब है और ये विभिन्नता है।
That is the difference. Don't make Christian life too hard.
और मसीह जीवन को एकदम बहुत ही ज्यादा कठिन, हाँ, ओ बड़ी समस्या, और मुझे उपवास करना पड़ेगा, बड़ा उपवास करना पड़ेगा।
Big problem. I have to fast. Big fast. Then after big fasting, then big ulcer.
और बड़ा उपवास के बाद और बड़ा अल्सर भी होता है फिर।
Devil is very happy.
<laughs> शैतान बहुत खुश होता है
Very happy. For every problem, let this fellow fast.
और हर एक समस्या के लिए इसको उपवास करता है चालीस दिन के लिए, चालीस चालीस चालीस, और जब वो चालीस का हो जाएगा तो पार्टी।
40, 40, 40. When he reaches 40, devil.
Devil's trick. He doesn't want his people to know he is resting upon as the spirit of counsel all the time, whispering.
और शैतान का ये चाल है, और शैतान चाहता है कि वो ये चाहता है कि आपको ये पता होना चाहिए कि परमेश्वर का आत्मा आपके ऊपर ठहरा हुआ है, युक्ति का आत्मा हर समय वो आत्मा आपके ऊपर ठहरा हुआ है।
Now, I learn to live so much.
और अभी और मैं इतना ज्यादा जीना लगा हूं, और जब मैं आपको देखता हूं, जब मुझे गुस्सा आता है, मुझे मालूम है क्या है ये चीज।
When I look at you and I get angry, I know what. When I look at somebody, I feel like hugging.
और जब मैं किसी को देखता हूं और मेरे को मुझे ऐसा लगता है कि मैं गले लगा लूं, मुझे मालूम है क्या है ये चीज।
I do, I know what. You become <laughs> one with God.
और आप परमेश्वर के साथ एक हो गए।
Shall we ask for that? Everybody say, the Spirit of God
क्या हम उसके लिए पूछे?
Spirit of God
सब लोग बोलेंगे परमे, परमेश्वर का आत्मा
is upon him because
is upon him
वो उसके ऊपर ठहरा हुआ है,
he is upon him,
because he is upon him,
क्योंकि वो उसके ऊपर ठहरा हुआ है,
upon me also.
is upon me also.
वो मेरे ऊपर भी ठहरा हुआ है।
Okay, now,
अब
when upon him, meaning permanent abode, yes or no?
और जब उसके ऊपर ठहरा है, मतलब हमेशा है के लिए, हमेशा के लिए कि अगर आप पाप में गिर गए
You fall into sin. He will be here, there or run.
तो किसके ऊपर है वो? क्या वह ऊपर रहेगा कि भग जाएगा?
You lied.
आपने झूठ बोला,
You know, he's not upon you.
वो आपके ऊपर नहीं है,
Is upon him.
वो मसीह के ऊपर है। टोपी टोपी।
Your life and a person, unbeliever life will be same standard because he is bound.
लेकिन आपका जीवन और अविश्वासी का जीवन वो एक स्तर करेगा, क्योंकि वो बंधा हुआ है।
That's great tragedy. That's great tragedy. It's like you have all the money, you couldn't eat.
और क्योंकि बंधा हुआ है, और ये बहुत बड़ी ट्रेजेडी है कि मतलब आपके पास पूरा पैसा है लेकिन आप खा नहीं पा रहे हो।
Poor man, no money, he couldn't eat.
बेचारा व्यक्ति, उसका कोई पैसा नहीं है और वो खा नहीं पा रहा, और आप लोग दोनों एक जैसे हैं।
The spirit of counsel upon me.
परमेश्वर के पराक्रम का आत्मा, युक्ति का आत्मा वो मेरे ऊपर है।
What counsel?
युक्ति का आत्मा, सलाह का आत्मा, कौन सी सलाह मुझे बताइए?
Tell me. Medical counsel. No, he can't.
और कोई भी एडवाइस उसके लिए युक्ति,
Social uh, study, mathematics, difficult counsel.
और कोई भी सामाजिक, मैथमेटिक्स, गणित की चीजें, मुझे बताइए कौन सी सलाह।
Tell me, building counsel.
और बिल्डिंग बनाने के लिए क्या मैं आपको बताऊं?
Can I tell you? He is the 100% all the subjects counsel.
और वो सौ प्रतिशत सारे सब्जेक्ट का काउंसलर है, वो सलाहकार है, युक्ति देने वाला।
Anything. We didn't avail, draw.
कोई भी चीज है, हमने उसको हासिल नहीं किया, हमने उसे खींच नहीं पाया है, हमने उसे खींच नहीं पाया है।
Spirit of counsel. Say, thank you, Holy Spirit.
और युक्ति का आत्मा, बोलो धन्यवाद पवित्र आत्मा।
You are the spirit of counsel.
You are the spirit of
You are resting upon
और आप युक्ति का आत्मा है,
you are resting upon
Jesus.
और आप मेरे
Jesus.
And Christ is in me.
यीशु मसीह के ऊपर ठहरे हुए,
And Christ is in me.
You are resting upon me.
और वो मसीह मेरे अंदर में, और आप मेरे ऊपर भी
You are resting upon me.
Now,
ठहरे हुए हैं।
Now,
I can avail your
अब
I can
counsel.
मैं आपकी,
now avail your counsel.
Ah.
मैं हासिल कर सकता हूं आपकी सलाह को।
The spirit of knowledge and of the fear of the Lord.
और ज्ञान और यहोवा का भय का आत्मा,
Knowledge and the fear of the Lord, all kinds of knowledge.
सारा ज्ञान।
When I did My MCOM,
और जब मैंने अपना एम कॉम किया था, मैं अपने एग्जाम को लिख रहा था, किसी को बताना नहीं है,
I am writing my exam. I studied <laughs> one day, one exam I wrote,
और मैंने पढ़ाई किया था। एक, एक एग्जाम मैंने लिख दिया,
I couldn't understand the question paper 100.
मैं समझ नहीं पाया सौ प्रतिशत कि प्रश्न पत्र क्या है, मेरे को पता ही नहीं समझ।
I read, I don't know what to do.
मैंने पढ़ा, मुझे नहीं मालूम क्या करना,
Whatever I studied, nothing is there.
और जो भी मैंने पढ़ा था वो भी कुछ था ही नहीं वहां पे, और जो प्रश्न था मैं समझ ही नहीं पा रहा था कि ये प्रश्न क्या है।
And the question also I couldn't understand. I want to get up and walk. Shame.
और मुझे ऐसा लग रहा था कि जा करके निकल जाऊं उस एग्जाम हॉल से, तो मुझे कुछ तो बैठ के लिखना था और ऐसा कोशिश करना था कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, ऐसा कोशिश दिखाना तो था।
So I have to sit and act as if I am very intelligent. I write. I write.
मैं लिखना चालू किया, मैं लिखना चालू किया।
I said, Holy Spirit,
मैंने कहा पवित्र आत्मा, और आप ज्ञान का आत्मा हो, और आपको, आपको केमिस्ट्री मालूम है, आपको विज्ञान मालूम है, आपको, आपको कॉमर्स मालूम है, आपको स्टैटिस्टिक्स मालूम है।
you are the spirit of knowledge. <laughs> You know science, you know chemistry. You know commerce, you know statistics. I trust
मैं तुझ पर भरोसा करता हूँ।
you. I started writing.
और मैं लिखना चालू कर दिया, और अचानक मुझे नहीं मालूम क्या हुआ।
I don't know what. Till now, God only knows what I wrote.
अभी तक परमेश्वर ही जानता है कि मैंने क्या लिखा हूं उसमें।
Only God only knows what I wrote.
विश्वास करो, परमेश्वर को ही मालूम है कि मैंने क्या लिखा उसमें।
Writing, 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 writing.
और मैं लिख रहा, लिख रहा, लिख रहा, लिख रहा, लिख रहा, और लोग जाकर एग्जाम छोड़ के जा रहे हैं, और मैं तो बस क्वेश्चन उनको भी समझ में नहीं आया क्या प्रश्न था, और कोई भी महत्वपूर्ण जो हमें देखता है वो वहाँ पे था ही नहीं।
People are leaving the exam hall. ஏன்னா நிறைய questions, they also didn't understand. Any important question they gave us, it was not there. People are walking, walking. I am standing up.
और लोग जा रहे, जा रहे, जा रहे, और मैं वहाँ पे बैठ के मुझे पेपर दो, मुझे सप्लीमेंट्री दो, मुझे सप्लीमेंट्री दो, मुझे और वाइट पेपर दो।
Give me paper, sir. Give me paper, sir. Give me white paper. Exam hall, if you want to be very intelligent, you have to get many papers.
और एग्जाम हॉल में अगर आपको इंटेलिजेंट बना, आपको खड़े होना, बहुत सारे पेपर लेना पड़ेगा, मतलब सप्लीमेंट्री लेना पड़ेगा।
You know, when you say stand up, sir, paper, na, everybody.
और जब आप बोले खड़े हो जाओ सर पेपर, तो सब लोग देखेंगे तुमको, बोलेंगे बहुत बढ़ के आया है।
So, <laughs> such a proudly, I give paper, I give paper.
<laughs> तो ऐसा घमंड से मैं खड़ पेपर पेपर पेपर, और उसके बाद मेरे पास इतने सारे दस पेपर और वाइट पेपर हो गए थे, और मैं वही व्यक्ति था, और पूरे ऑडिटोरियम से छोड़ा सबसे, और मुझे अच्छे नंबर मिले।
And I had so many 10 papers, white paper. I am the only person left in the whole audit place, and I got a good marks. You know, my wife doesn't know what is electricity failure.
आपको मालूम है मेरी पत्नी, उसको नहीं मालूम था कि क्या है कि बिजली का गिरना, और उनको नहीं मालूम कि कर, बिजली गुल हो गई, उनको मालूम नहीं है।
In Germany, they don't know current fail, na, they don't know. She knows heart fail, but she doesn't know current.
उनको मालूम है कि हृदय धात कैसा हो गया, लेकिन उनको ये नहीं मालूम कि बिजली गुल हो गई।
Now, the whole electric in the whole area she knows.
और अभी पूरी जगह पे उसको मालूम है, उसको बिल्डिंग मालूम है, उसको पेंटिंग मालूम है, और हर एक चीजों के लिए वो अभिषिक्त है, उसके लिए, उसके लिए जीवन है।
Building she knows. Painting she knows. Anointed for every good work. That one word is her co- uh, life code. David was anointed for every good work.
और दाऊद भी अभिषिक्त था हर एक अच्छे
Everybody say, I am
I am
काम के लिए। बोलो मैं अभिषिक्त
anointed.
anointed.
हूं, मैं अभिषिक्त हूं
The spirit of counsel, the spirit of
The spirit of counsel,
परमेश्वर के पराक्रम का
wisdom,
the spirit of wisdom,
आत्मा, परमेश्वर की बुद्धि का आत्मा,
the spirit of understanding
the spirit of understanding
युक्ति का आत्मा, समझ का आत्मा,
is upon me.
is upon me.
I am anointed
वो मेरे ऊपर है।
I am anointed
for every good
मैं अभिषिक्त हूं
for every good
work.
सारे भले कामों के
work.
Marakatarashi.
लिए।